एक बार सिंक में कोलगेट ज़रूर डालें। Welcome back to my YouTube channel. तो आप लोग कहाँ हैं, कैसे हैं? आशा करती हूँ आप लोग बहुत अच्छे होंगे। तो रोज़ की तरह हम लेकर के आए हैं बहुत ही यूज़फुल टिप्स, जिसको अपना करके आप अपने काम को बहुत ही आसानी से कर सकते हैं। तो हाँ, आप लोग कहाँ कहाँ से वीडियो देख रहे हैं, किस गांव किस शहर से, मुझे कमेंट करना बिल्कुल ही ना भूलें। तो चलिए, सबसे पहली टिप्स हमारी क्या है कि जैसे हमारे घर में पर्दे लगे रहते हैं, उनको अगर हम थोड़ा सा सुंदर दिखाने के लिए क्या करें कि अच्छे लगें, तो इस तरह से कोई भी बैंगल ले लीजिए, चूड़ी जो हमारे घर में कड़े ख़राब हो जाते हैं उनको हम थोड़ा नग होते हैं, उनको देखने में भी आकर्षित लगते हैं, तो इस तरह से बीच में हम जा कर के इसको फंसा देंगे और इससे आप देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। जब भी आपका मन करे तो इस तरह से आप अपने पर्दे का शेप दे सकते हैं और ये काफ़ी अच्छा लगता है देखने में ही। तो चलिए तीनों में हम लगा देते हैं, बीच में थोड़ा मोटा है और साइड में थोड़े पतले पतले कड़े हम लगा देते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि कभी मन करता है कि इस तरह से हम अपने पर्दे को करें। अगर अच्छी लगे तो लाइक शेयर ज़रूर करना और चैनल पे अगर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करना। तो देखिए मैं तीनों में लगा करके तैयार कर दिया। ये काफ़ी अच्छा लगता है इससे, क्योंकि गर्मियों में थोड़ा सा लगता है कि थोड़ा खुला खुला होना चाहिए और इस तरह से लगाने के बाद में आप देख सकते हैं कितना अच्छा लुक आया है। तो अगली टिप्स हमारी क्या है कि जैसे किचन में हम काम करते हैं और खाना वाना बनाते हैं तो इस तरह से बर्तन हम जैसे सब्जी का हुआ, दाल का हुआ या किसी चीज़ का है तो इस तरह से कटोरी में रख के रखते हैं, लेकिन फिर भी कहीं ना कहीं हमारे सेल्फ पे इस पर दाग पड़ जाते हैं, तो इसको हमें बराबर साफ़ करना पड़ता है। तो इसके लिए हम ले करके आए हैं बहुत ही यूज़फुल टिप्स, जिसको अपना करके आप अपने काम को आसानी से कर सकते हैं। बहुत आसान हो जाएगा। तो कोई भी न्यूज़पेपर ले लीजिए, अगर न्यूज़पेपर आपके पास नहीं है तो इस तरह से टिश्यू पेपर ले लीजिए। जो टिश्यू पेपर होता है ये काफ़ी बड़ा होता है, आप इस तरह से इसको फैला करके और अपने किचन में रख सकते हैं। सेल्फ के ऊपर रखेंगे तो सेल्फ पे रखने के बाद में आप कोई भी बर्तन इसके इसके पर रखेंगे तो आपका काम आसान हो जाएगा, क्योंकि जब नीचे सेल्फ पे हमारे गंदगी नहीं लगेगी, जो भी लगनी होगी तो इसी टिश्यू पेपर पे लगेगी। और इस पे आप सारे चीज़ें रख सकते हैं, जैसे सब्जी का कोई प्लेट हुआ या कुछ भी बर्तन है तो इस तरह से आप इस पर रख सकते हैं, क्योंकि अगर इधर उधर रखते हैं तो इस पर भाप बनती है, पानी भी गिरता है और ये हमारा सिंक सेल्फ बहुत जल्दी गंदा होता है, तो हमें बार बार साफ़ करना पड़ता है। उम्मीद करती हूँ ये टिप्स आप लोगों के लिए बहुत ही पसंद ज़रूर पसंद आएगी। तो अगली टिप्स क्या है, जैसे धनिया होती है, धनिया ले करके तो आते हैं, कभी कभी ऐसा होता है गलती से बाहर छूट गई और ये एकदम सूख जाती है, अजीब सी हो जाती है। तो इसके लिए कोई भी इस तरह का डब्बा ले लीजिए, उसमें पानी भर करके और उसमें इस तरह से डिप करके इसको हम रख देंगे। इसको एक घंटे के लिए रखेंगे, उसके बाद में आप देखेंगे आपकी धनिया एकदम ताज़ी फ्रेश हो जाएगी, जैसे कि हम अभी खेत से लेकर के आए हैं वैसी धनिया आपकी हो जाएगी। तो इस तरह से रखने के बाद में आप देख सकते हैं कितनी बढ़िया धनिया हमारी एक घंटे के बाद एकदम हरी हो चुकी है और ये बिल्कुल भी ख़राब नहीं होती है। तो आप इस इस ट्रिक को अपना करके अपनी धनिया को ताज़ी रख सकते हैं। तो उम्मीद करती हूँ ये ये भी टिप्स आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी।
अगली टिप्स हमारी क्या है कि जैसे कभी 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 क्या हर दिन सभी कोई यही सोचता है कि हम ये जो हमारा तांबे का बर्तन होता है इसका पानी पीने से हमारे शरीर में बहुत सारे ऐसे इसमें गुण होते हैं जो कि बहुत ही फ़ायदेमंद होते हैं और हमारे शरीर को एनर्जी भी मिलती है। तो अगर हमारे पास बड़ा बर्तन नहीं है और हमें सबको पानी देना है तो इसके लिए हम क्या करेंगे, छोटा सा जो लोटा होता है उसी लोटे में हम जल भर लेंगे और पानी भरने के बाद में कोई भी इस तरह का भगोना या पतीला या कुछ भी हो उसको ले लीजिए और उसी में इसको रात में हम ड्रिप करके इसको रख देंगे और रखने के बाद में इसको ढक्कन लगा देंगे। इसके बाद आप पूरी फैमिली के साथ इस पानी को एंजॉय कर सकते हैं और ये अपने शरीर से बीमारियों को दूर कर सकते हैं। तो इस तरह से ढक्कन लगा करके आप इसको मॉर्निंग में सभी लोग इसका पानी पी सकते हैं, क्योंकि पीतल का जो पानी होता है ये हमारा बहुत ही शरीर को बहुत ही फ़ायदा देता है, इसीलिए इसको पीना चाहिए। तो अगली टिप्स क्या है कि सुबह सुबह जब भागदौड़ का टाइम होता है, सुबह में बहुत सारे ऐसे काम होते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि कुकर के जो किनारे साइड से होता है हमारा प्रेशर निकलता रहता है, जिससे प्रेशर जल्दी बनता नहीं है, तो उस समय कुछ समझ में नहीं आता है। तो उसके लिए हम क्या करेंगे, आटा तो सभी के पास होता है, क्योंकि सुबह में इतनी जल्दी काम रहते हैं तो कुछ समझ जल्दी जल्दी करना होता है। तो इस तरह से अगर हम उसको सही करने बैठेंगे तो बहुत टाइम लगेगा। कभी कभी ऐसा होता है कि रबड़ ढीली हो गई या कुछ हो गया, तो इस तरह से हम आटे को जिस तरफ से लगे कि हमारी यहाँ से गैस निकल रही है, इस तरह से आटे को चिपका देंगे और उसके बाद में हम फटाक से तुरंत हमारा काम हो जाएगा। इसमें हमारा नुकसान भी नहीं होगा। पूरे पे नहीं लगाना, जहाँ पे लगे कि यहाँ से निकल रहा उसी पे लगा करके आप इसको लगा देंगे तो प्रेशर बहुत जल्दी बन जाएगा। उम्मीद करती हूँ ये भी टिप्स आप लोगों को ज़रूर पसंद आएगी। तो ये बहुत ही यूज़फुल है, इसको आप अपना करके अपने काम को आसान बना सकते हैं। आपको सुबह में बहुत भागदौड़ नहीं करनी पड़ेगी। तो अगली टिप्स हमारी क्या है कि जैसे कि सिंक होती है, कितना भी साफ करो, ये होती है स्टील की, तो इसमें बहुत जल्दी दाग धब्बे पड़ जाते हैं। पानी का हर वक्त इसमें पानी का काम ही रहता है सिंक में। तो इसके लिए हम क्या करेंगे, कोलगेट ले लेंगे। कोलगेट को इस तरह से हम ब्रश जो हमारा होता है सिंक में बर्तन वर्तन साफ़ करने, जैसे कि कुकर की सीटी साफ़ होना करना हुआ, ये सब कुछ साफ़ करने के लिए हमारे पास ब्रश होता है पुराना, तो उसी को ले लेंगे। उस पर लगाने के बाद में इस तरह से हम पूरे पे ये जो मंजन है उसको फैला देंगे। बहुत ज़्यादा नहीं लेना है, थोड़े से मंजन में आपको देखना पूरी सिंक हमारी एकदम चमक जाएगी। तो इस तरह से लगा करके आप इसको पाँच मिनट के लिए छोड़ दीजिए और उसके बाद में इसमें हम एक और चीज़ लेंगे जिससे कि हमारी सिंक एकदम नई सी हो जाएगी और बहुत चमकने लगेगी। क्योंकि सिंक ऐसा पार्ट होता है जिसको हमें हर वक्त क्लीन करना रहता है, इसमें हरदम काम रहता है, जैसे बर्तन हुए या कुछ भी हुए। तो देखिए इस तरह से हमने पूरे पे लगा करके इसको छोड़ देना है। अब इसको आप चाहें तो पाँच मिनट छोड़ें या दस मिनट छोड़ें। तो देखिए हमें ये दस मिनट हो गया है, इसको हमने छोड़ दिया था और तब तक आप आप बाकी काम भी कर सकते हैं। उसके बाद में एक चम्मच नमक ले लीजिए, जो नमक हम डेली यूज में लेते हैं वही नमक ले लीजिए, और जिससे आप बर्तन धुलते हैं वही मोजे से धुलते हैं तो वही मोजे पे हम ये नमक डाल देंगे। डालने के बाद में अब इसको हम इसी की सहायता से इसको रगड़ देंगे। अब आप देखेंगे कि जितने भी चाहे जितनी पुरानी सिंक हो, एकदम बहुत दा, दाग धब्बे होंगे वो भी एकदम क्लीन हो जाएगा, बिल्कुल साफ़ हो जाएगा, कहीं भी आपको एक भी दाग धब्बा नज़र नहीं आएगा। तो इस तरह से देखिए लगाने के बाद में अभी आपको हम दिखाते हैं कि कितनी अच्छे से हमारी सिंक साफ़ हो जाती है, क्योंकि सिंक ऐसा पार्ट है जिसमें हम सारा दिन काम करते हैं और अगर कहीं गलती से ब्लॉक हो जाए तो बहुत ही समस्याओं का सामना करना पड़ता है और हमें प्लम्बर भी बुलाना पड़ता है। तो इस तरह से पानी को खोल दीजिए, उसके बाद में आप इसको पानी से अच्छे से धुल दीजिए और धुलने के बाद में आप देखेंगे कि हमारी सिंक कितनी अच्छे से चमक जाती है, चाहे जितनी गंदी होगी, और आपको बिल्कुल भी मेहनत करने की ना रगड़ने की ज़रूरत पड़ेगी, ना तो कोई इसमें हमें और चीज़ डालने की आवश्यकता पड़ेगी। सिर्फ मंजन और हमारे जो है नमक से हम सिंक को इतना अच्छे से क्लीन कर सकते हैं। उसके बाद में बीच बीच में आप गर्म पानी सिंक के अंदर डालते रहिए। हफ्ते में दो बार तो गर्म पानी डालना ही चाहिए, क्योंकि अगर पाइप ब्लॉक हो जाती है तो फिर दिक्कत होती है और सिंक से छोटे छोटे जो कीड़े आते हैं वो भी नहीं आएंगे। तो इस तरह से अपनी सिंक को चमका सकते हैं। तो आप देख सकते हैं कितने अच्छे से हमारी सिंक एकदम साफ़ हो चुकी है। मैं आपको पास से दिखा रही हूँ, एक भी दाग धब्बा आपको नहीं दिखाई देगा, चाहे जितनी गंदी हो। आप वर्षों की पुरानी सिंक को आप इसी तरह सिर्फ मंजन से चमका सकते हैं। अगर अच्छी लगी हो ये टिप्स हमारी तो लाइक ज़रूर करना और शेयर करना और मुझे कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलना। तो फिर मिलेंगे हम इसी तरह की नेक्स्ट टिप्स के साथ में, तब तक के लिए धन्यवाद। और आज की कौन सी टिप्स आप लोगों को सबसे ज़्यादा पसंद आई है मुझे कमेंट करना बिल्कुल भी ना भूलें। और अब आपको कौन सी टिप्स चाहिए मुझे कमेंट करके बताइए, तो मैं आप लोगों के लिए वैसी ही टिप्स लेकर के आऊँगी। धन्यवाद। Thanks for watching.